हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं बना रही हूँ singhade ki sabzi शिमला मिर्च डाल के, और उसी की रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। कभी-कभी कुछ मन करता है कि अलग सा खाने का, तो इसीलिए आज मैं singhade ki sabzi बना रही हूँ और उसी की वीडियो आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखिए मैंने यहाँ पर ये सिंघाड़े ले लिए हैं, इन्हें अच्छे से धो लिया है। धोने के बाद अब सिंघाड़ों को अच्छे से छील लेंगे। तो यहाँ पर मैं चाकू की हेल्प से सिंघाड़े छील रही हूँ। ये सिंघाड़े थोड़े से पके हुए हैं तो इनका छिलका थोड़ा सा हार्ड है, इसी तो इसीलिए ये चाकू की हेल्प से मैंने देखिए अच्छे से छील लिए हैं। सारे सिंघाड़े की मैंने गिरी निकाल ली है। अब इन गिरियों को अच्छे से तेल में हम फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक फ्राई पैन में सरसों का तेल ले लिया है, अच्छे से गर्म कर लिया है और अब इसमें मैं अपने सारे सिंघाड़े एक एक करके डाल दूँगी और अच्छे से गोल्डन होने तक फ्राई कर लूँगी। देखिए इन्हें बिल्कुल धीमी धीमी आंच पर फ्राई करना है जिससे कि अंदर तक पक जाए अच्छे से। अगर फुल गैस पर हम इन्हें फ्राई करेंगे तो इन्हें ऊपर से तो ये गोल्डन कोटिंग हो जाएगी इनकी, बट ये अंदर से कच्चे रह जाएँगे। तो इसीलिए बिल्कुल धीमी धीमी आंच पर इन्हें सेक लेना है अच्छे से। तब ये देखिए यहाँ पर गोल्डन हो गई है हमारी सारी सिंघाड़े की गिरी, तो इन्हें इस तरीके से हम निकाल लेंगे। अब आप चाहें तो इन्हें बारीक बारीक पीस कट करके भी सब्जी बना सकते हैं और चाहे तो साबुत गिरी भी सब्जी में डाल सकते हैं, जैसा आपका मन करे आप उस तरीके से बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने चार टमाटर ले लिए हैं। अब इन टमाटरों को मोटे मोटे पीस में कट कर लूँगी मसाला पीसने के लिए। तो यहाँ पर मैं लहसुन प्याज का यूज नहीं कर रही हूँ, तो आप चाहें तो लहसुन प्याज भी डाल सकते हैं। तो अब मैंने टमाटर को मोटे मोटे पीस में कट कर लिया है। इसमें डाल दिया, सबसे पहले मैंने नमक डाल दिया है। नमक अपनी सब्जी के अनुसार डालना है। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच सफ़ेद नमक डाला है, आधा चम्मच डाला है काला नमक, दो चम्मच डाल दूंगी धनिया पाउडर, आधी चम्मच जीरा, एक छोटी चम्मच हींग, दो साबुत लाल मिर्च, थोड़ी सी हल्दी। तो अब ये मसाला पीसने के लिए हमारा तैयार है सामान। तो यहाँ पर देखिए मैंने पेस्ट तैयार कर लिया है। तो अब हम एक कढ़ाई ले लेंगे, कढ़ाई में चढ़ा देंगे सरसों का तेल थोड़ा सा। सरसों के तेल को अच्छे से गर्म होने के बाद उसमें डाल देंगे हम मेथी दाना। मेथी दाना अच्छे से चटक जाएगा तो उसके बाद हम उसमें टमाटर का पेस्ट ऐड कर देंगे। टमाटर के पेस्ट को अच्छे से चिकनाई छोड़ने तक पकाएंगे। अब इसमें हमें कोई भी मसाला या कुछ भी अलग से नहीं डालना है, क्योंकि हमने सारे मसाले टमाटर के पेस्ट में ही डाल लिए हैं।
तो यहाँ पर टमाटर की प्यूरी को बहुत ही अच्छे से पका लेना है। देखिए, सब्ज़ी का सारा टेस्ट आपके मसाला पकाने पर ही डिपेंड करता है। जितनी अच्छी तरीके से आप मसाले को पकाएँगे, उतना ही टेस्ट आपकी सब्ज़ी में आएगा। जब तक चिकनाई ना छोड़ दे, तब तक इसे अच्छे से पका लेना है। तो अब ये देखिए, हमारे टमाटर ने चिकनाई अच्छे से छोड़ दी है। तो अब इसमें डाल देंगे हम अपनी सिंघाड़े की गिरी और थोड़ा सा डाल देंगे इसमें पानी। अगर आप ग्रेवी वाली खाते हैं, ज़्यादा ग्रेवी वाली तो आप ज़्यादा पानी डालिए। मैं यहाँ पर हल्की ग्रेवी वाली सब्ज़ी बना रही हूँ तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दूँगी। और सबसे लास्ट में डाल दूँगी इसमें बिल्कुल बारीक बारीक कटी हुई मैंने एक शिमला मिर्च ली है तो इस शिमला मिर्च को डाल दूँगी। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और कुछ टाइम के लिए ढककर पकने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पर इसे ढकने के बाद मीडियम फ्लेम पर पाँच से दस मिनट के लिए पकाना है। पाँच से दस मिनट के बाद हम अपनी सब्ज़ी को चेक कर लेंगे। सिंघाड़े हमारे ऑलरेडी पके हुए हैं तो अब इसे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा सब्ज़ी को, पाँच से सात मिनट में ही तैयार हो जाएगी। तो अब ये देखिए, ये काफ़ी गाढ़ी ग्रेवी वाली सब्ज़ी हमारी तैयार हो गई है। अब हम अपनी गैस को बंद कर देंगे और ऊपर से डाल देंगे इसमें बिल्कुल बारीक बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो यहाँ पर हमारी गर्मा गर्म singhade ki sabzi तैयार है। मैं यहाँ पर सर्विंग बाउल में निकाल रही हूँ। देखिए, इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आया है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी बनी है। तो आप सभी भी ट्राई कीजिए singhade ki sabzi, खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और फटाफट से बन जाती है। आप सभी को मेरी आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.